ગુડ આફ્ટરનૂન બાળકો. આજે આપણે ધોરણ આઠમાં પાઠ ચાર કર્મયોગી લાલ બહાદુર શાસ્ત્રી ભણી રહ્યા છીએ. तो देखो बच्चों, हमने यहाँ तक देख चुके थे। अब आगे, देश की आज़ादी के बाद उत्तर प्रदेश तथा केंद्र सरकार में शास्त्री जी भिन्न भिन्न पदों पर रहे। भिन्न पद मतलब अलग अलग होते, अलग अलग पोस्ट पर, भिन्न भिन्न मतलब अलग अलग। कब बच्चों? देश की आज़ादी के बाद। उत्तर प्रदेश में उन्हें गृह मंत्री बनाया गया। गृह मंत्री, मंत्री जो जैसे कि बच्चों घर घर में जो साधन बनते हैं, जैसे कि पतंग बनती है, अचार पापड़, और जो लोग घर पे बैठे बिजनेस करते हैं उससे क्या बोलते हैं? गृह बोलते हैं। तो उन्हें गृह मंत्री बनाया गया। बाद में पंडित नेहरू के अनुरोध पर वे केंद्र में आ गए। केंद्र में उन्हें रेल और परिवहन, संचार, वाणिज्य, उद्योग और गृह जैसे महत्वपूर्ण मंत्रालयों में मंत्री पद संभाला। क्या बोला गया है कि केंद्र में आ गए, जैसे कि केंद्र सरकार होती है ना बच्चों, उसमें वो आ गए। फिर बोला गया है कि उन्हें रेल और परिवहन, संचार, वाणिज्य और उद्योग और गृह जैसे महत्वपूर्ण मंत्रालयों में मंत्री पद संभाला। इन पदों पर रहते हुए शास्त्री जी ने अपनी प्रशासकीय दक्षता का प्रमाण दिया। दक्षता मतलब निपुणता, जो इंसान जिसमें बहुत निपुण हो, मतलब उसको उस चीज़ का बहुत ज़्यादा ज्ञान हो ना बच्चों, उसको क्या बोलते हैं? दक्षता। तो उन्होंने अपनी जिस प्रशास प्रशासकीय दक्षता का क्या दिया? प्रमाण दिया, मतलब उन्होंने सबूत दिया कि साबित कर दिया कि मैं क्या हूँ, मुझे जो पद मिला है मैं उसके क्या हूँ, लायक हूँ। वह हमारे देश के लिए एक उदाहरण है। अपने मंत्रालयों के कार्य में उनका दृष्टिकोण अत्यंत व्यवहारिक तथा सभी प्रकार की औपचारिकताओं से परे होता था। वे अपने को कभी भी अपने पद के कारण ऊंचा नहीं मानते थे। उनकी बड़ी सीधी सी धारणा थी कि वे जनता के शासक नहीं बल्कि जनता के सेवक है। क्या बोला गया है बच्चों कि वो उनका जो दृष्टिकोण मतलब देखने का नज़रिया के साथ अत्यंत व्यवहारिक, मतलब सबके साथ एकदम फ्रेंडली रहते थे वो। और उनको जो पद मिला था ना, उनको उस चीज़ का ज़रा भी घमंड नहीं था, क्योंकि वो क्या मानते थे कि मैं कोई जनता का शासक नहीं हूँ, मतलब जनता के ऊपर हुक्म करने वाला नहीं हूँ, बल्कि मैं क्या हूँ, जनता मतलब लोगों का सेवक हूँ, मैं लोगों की सेवा करने के लिए ही मैं ऐसे पद पर आया हुआ हूँ। ऐसी भावना से कार्य करने के कारण उन्हें अपने मंत्रालय में लोकप्रियता मिली, साथ ही साथ सारे देश में भी लोकप्रियता मिली। बच्चों लोकप्रियता मतलब लोग उनको पसंद करने लगे, लोगों को प्रिय लगने लगे कि उनकी ऐसी धारणा, उनके ऐसी सोचों के कारण वो लोगों को भी अच्छे लगने लगे और मंत्रालय मतलब जो काम करते थे ना वो मंत्री का, वहाँ भी अच्छे लगने लगे। इसी लोकप्रियता का परिणाम था कि पंडित नेहरू के निधन के बाद उन्हें देश का प्रधानमंत्री के रूप में स्वीकार किया। कि इनकी ये लोकप्रियता का जो परिणाम था ना बच्चों, तो उन्हीं के वजह से पंडित नेहरू, जो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे ना बच्चों, उनके निधन मतलब उनके मृत्यु के बाद शास्त्री जी को क्या चुना गया, प्रधानमंत्री के रूप में स्वीकार किया गया।
देश के इस महत्वपूर्ण पद पर रहते हुए केवल 19 महीने में छोटे से समय में उन्होंने जितनी सफलताएँ लोकप्रिय और लोकप्रियताएँ प्राप्त की, वह एक उदाहरण है। शास्त्री जी के सामने अपना उद्देश्य बिल्कुल स्पष्ट था, उसमें किसी प्रकार का धुंधलापन या भटकाव नहीं था। बच्चों, सिर्फ उन्होंने 19 महीने, बराबर ना बच्चों, सिर्फ 19 महीनों में उन्होंने क्या किया थी कि उन्होंने सब जिम्मेदारी अपने ऊपर संभाल ली थी, सब जिम्मेदारी अपने ऊपर ले ली थी और लेने के साथ सबको अच्छे से संभाली भी थी। और बोला गया है कि जितनी सफलता और लोकप्रियता प्राप्त की वह एक उदाहरण है। शास्त्री जी के सामने अपना उद्देश्य बिल्कुल स्पष्ट था, मतलब जो उनका लक्ष्य था, उनका एक ही लक्ष्य था कि मैं देश का क्या हूँ, शासक नहीं, देश का सेवक, और मुझे एक ही काम करना है कि लोगों को क्या हो, कम परेशानी हो, मतलब लोगों की जितनी भी परेशानी उसको हम क्या कर सके, सॉल्व कर सके, उसको दूर कर सके। बस एक ही उनका क्या था, उद्देश्य था। उसमें किसी प्रकार का धुंधलापन या भटकाव नहीं था, उसमें किसी प्रकार का धुंधलापन नहीं था, मतलब धुंधला कुछ नहीं था। वो अपने आप को और अपना एकदम वो निश्चित है, मुझे यही काम करना है, उसमें कोई चीज़ का भटकाव नहीं था, उनको कोई दूसरा काम करना था नहीं। वे हमारे देश के एक अत्यंत महत्वपूर्ण पदों पर रहे और इन पदों पर रहते हुए स्वाभाविक रूप से वे अधिकार संपन्न भी थे। लेकिन उन्होंने हमेशा आत्मसंयम से काम लिया तथा अधिकारों से अधिक कर्तव्यों को ही तरजीह दी। तरजीह दी मतलब बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी। किसको? अधिकारों से अधिक कर्तव्यों को तरजीह दी। अधिकार तो उनके बहुत सब थे, जैसे कि अधिकार उनके हक तो बहुत सब थे, बहुत सब अधिकार थे कि वो हर एक चीज़ क्या सब कर सकते थे, क्योंकि बच्चों वो क्या थे, प्रधानमंत्री थे, लेकिन वो किसी पे अधिकार नहीं जमाते थे, किसी से शासन, किसी पे शासन नहीं जमाते थे। वो तो क्या करते थे, अपने कर्तव्य मतलब अपने काम को ही क्या करते थे, सबसे ऊपर रखते थे। शायद इसीलिए शास्त्री जी इतने अधिक लोकप्रिय भी हो सके और यही कारण था कि शास्त्री जी सबको अच्छे लगते थे, क्योंकि वो किसी को ऐसा नीचा नहीं रखते थे, सबको अपने समान रखते थे और अपना काम अच्छे से करते थे। उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय दीक्षांत समारोह में 19 दिसंबर 1964 को छात्रों को संबंध संबोधित करते हुए कुछ इस तरह के विचार व्यक्त किए थे। बच्चों, विश्वविद्यालय मतलब यूनिवर्सिटी, कहाँ गए थे वो? दीक्षांत समारोह में गए थे। दीक्षांत समारोह किसको बोलते हैं बच्चों? एक समारोह, समारोह मतलब कार्यक्रम होता है, पर दीक्षांत समारोह किसको बोला जाता है? जिसमें बच्चों को है ना प्रमाण पत्र देते हैं, मतलब रिजल्ट देते हैं ना, उसको दीक्षांत समारोह बोलते। तो बोला गया है कि उन्होंने छात्रों को संबोधित करते हुए एक अपने विचार व्यक्त किए थे। क्या विचार थे बच्चों उनके? आपके भविष्य की मंजिल चाहे जो कुछ भी हो, आप में से प्रत्येक को यह सोचना चाहिए कि आप सबसे पहले देश के नागरिक हैं। यह आपको संविधान द्वारा प्रदत्त कुछ अधिकार देता है, लेकिन इससे कुछ कर्तव्यों का बोझ भी आता है, जिसे समझना चाहिए। बच्चों, ये एकदम सही बात है। शास्त्री जी ने बताया कि आप भविष्य में कुछ भी बनना चाहे, आप डॉक्टर बनो, टीचर बनो, इंजीनियर बनो, कि कुछ भी बनो, लेकिन आप में से प्रत्येक को यह सोचना चाहिए कि सबसे पहले आप देश के नागरिक हैं। हम देश के नागरिक हैं, बराबर, और हम देश के नागरिक हैं तो हमारे संविधान ने, हमारे बंधारण ने हमें क्या दिए, बहुत सब हक दिए, और हक दिए हैं उसके साथ हमारे पास बहुत सब ज़िम्मेदारी भी डाली, और उसको हमें समझना चाहिए। जैसे कि हमारी एक ज़िम्मेदारी क्या है कि अगर रास्ते पे कूड़ा कचरा दिखता है तो हमें उसा उठा कर डालना चाहिए, उस, उस उसे उठाकर कचरा पेटी में डाल देना चाहिए, कूड़ेदान में डाल देना चाहिए। अगर कहीं सड़कों के ऊपर गटरों का, नालियों का पानी अगर बह रहा है तो हमें खुद अपनी जवाबदारी समझकर, हमारी ज़िम्मेदारी समझकर हमें म्यूनसिपाल्टी में जाकर, नगर पालिका में जाकर उसकी क्या करनी चाहिए, फरियाद करनी चाहिए। ये हमारी क्या है बच्चों, ज़िम्मेदारी है, जिसे हमें समझना चाहिए। हमारा देश प्रजातांत्रिक है, जो निजी स्वतंत्रता देता है, लेकिन इस स्वतंत्रता का उपयोग एक व्यवस्थित समाज के हित में स्वेच्छा से लगाए गए प्रतिबंधों के तहत होना चाहिए। क्या बोला गया है बच्चों, हमारा देश प्रजातांत्रिक, मतलब हमारा देश कैसा है, प्रजातांत्रिक, के क्या चलता है उसमें, प्रजा का ही चलता है, जिसके लोकशाही है हमारे देश, लोगों के द्वारा ही हमारे देश का शासन चलता है, जो निजी स्वतंत्रता देता है। निजी मतलब पर्सनल, हमारी खुद की क्या देता है वो हमें स्वतंत्रता मतलब आज़ादी देता है, लेकिन इस स्वतंत्रता का उपयोग एक व्यवस्थित समाज के हित में स्वेच्छा से लगाए गए प्रतिबंधों के तहत होना चाहिए। अधिकार, कर्तव्य और आत्मसंयम के बारे में यह अत्यंत महत्वपूर्ण बात शास्त्री जी ने कही थी, जिसे आज याद रखने की ज़रूरत है। क्या बोला गया कि अधिकार, उन्होंने बताया कि तुम्हारे अधिकार क्या है, हमारे कर्तव्य और आत्मसंयम, मतलब आत्म मतलब खुद के ऊपर क्या रखना चाहिए, संयम, खुद के ऊपर काबू रखना चाहिए, के बारे में अत्यंत महत्वपूर्ण बात जो शास्त्री जी ने कही थी, जिसे देश को आज याद रखने की ज़रूरत है कि हमारे हम अगर देश के नागरिक है तो वो देश में अगर हम रहते हैं तो हमारी कुछ ज़िम्मेदारी और वो ज़िम्मेदारी हमें पूरी भी करनी चाहिए। और आत्मसंयम रख कर हमें समाज के हित में स्वच्छ मतलब खुद की इच्छा से क्या करना चाहिए, लगाए हुए लगाए गए प्रतिबंध, मतलब जो प्रतिबंध लगाए हैं, जैसे कि कोई काम करने से रोका गया हो तो उसको क्या करना चाहिए, उसको हमें जैसे कि रूल हो तो उसको फॉलो करना चाहिए, उसको तोड़ना चाहिए नहीं, ऐसा बताया गया है। तो बच्चों हमारे पाठ का ही नाम क्या था, लाल बहादुर, कर्मयोगी लाल बहादुर शास्त्री। तो हमने देखा था कि कर्म लाल बहादुर शास्त्री के बारे में हमें सब बताया गया है कि वो कितनी बार जेल में गए, आज वो किससे ज़्यादा प्रेरित थे, तो गांधी जी से ज़्यादा प्रेरित थे, और उनके बारे में हमें बहुत सब चीज़ें ये पाठ में बताई गई है। तो देखिए आप लोगों को शब्दार्थ दिए हुए हैं। दायित्व मतलब जिम्मेदारी, निष्काम बिना काम बिना फल की अपेक्षा, समर्पण तो सौंपना, अर्पित होना, समन्वय तो संयोग, निहित भीतर रहा हुआ, आस्था तो श्रद्धा, विरासत तो उत्तराधिकार, आह्वान तो ललकार, चुनौती, उन्मूलन जिसे बोलते हैं जड़ मूल से नष्ट करना, दक्षता जिसको बोलते हैं निपुणता, तरजीह मतलब प्राधान्य, अग्रिमता, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना उसका तरजीह बोलते हैं, प्रदत्त मतलब दिया हुआ, निर्वाचित मतलब चुना हुआ, दीक्षांत समारोह विश्वविद्यालयों का प्रमाण पत्र देने का उत्सव। बच्चों हमारा यहाँ पाठ पूरा होता है।